हेलो एवरीवन गाइस, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel newindianera पर। और मैं जानता हूं कि आप सब class 10th में हो, SSC board में हो और इस वक्त आप लोगों के पास science सब्जेक्ट पढ़ने की कोई स्ट्रेटजी नहीं है और ना ही आप लोगों को मार्क्स का डिस्ट्रीब्यूशन पता है। और अगर आपको मार्क्स का डिस्ट्रीब्यूशन पता है तो कौन से चैप्टर को ज्यादा अच्छे से ध्यान देना है ये आप लोग को अभी नहीं मालूम है। तो ये वीडियो आप लोगों के लिए सही है, एकदम सही वीडियो पे आप लोग आए हो। इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना, अच्छे तरीके से आप सबको एट the end पता चलेगा कि यार तुमने बहुत बेस्ट चीजें देखी हैं। तो गाइज इस वीडियो के अंदर हम लोग देखने वाले हैं marks distribution एंड उसके साथ साथ यानी कि जो weightage है, एग्जैक्टली उसी बात को कहते हैं marks distribution या फिर weightage, ठीक है। और ये जो रहने वाला है ये science 1 और प्लस science 2 जो तुम्हारा है, इन दोनों के लिए हम लोग यहां पे marks distribution देखेंगे, that is weightage, कौन से चैप्टर को कितना मार्क्स दिया गया है और एक प्रॉपर मास्टर स्ट्रेटजी, ठीक है गाइस। तो अगर आप सब चाहो तो मुझे इंस्टाग्राम इस आईडी पे फॉलो कर सकते हो और ये वीडियो है class 10th SSC board के लिए। ओके, तो गाइस चलिए अब शुरुआत करते हैं। तो जैसा कि आप सब जानते हो कि इस वीडियो के अंदर हम लोग चैप्टर वाइज मार्क्स का डिस्ट्रीब्यूशन जानेंगे और एक प्रॉपर वेल तरीके से स्ट्रेटजी जो होगी उसे भी हम लोग यहां पर समझेंगे। तो चलिए guys master strategy plus chapter wise marks distribution को देखते हैं। इस वीडियो को देखने के बाद आपको पता चलेगा कि कौन से चैप्टर को नहीं करना है और नहीं करोगे तो कोई ज्यादा नुकसान नहीं होगा आपका, और कौन से चैप्टर को करोगे तो ज्यादा फायदा होगा। तो ये सारी चीजें आपको इस वीडियो के अंदर पता चलेगी। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले गाइस जैसा कि आप सब जानते हो कि science का जो पेपर है, तो ये science का पेपर दो होता है, दो तरीके से होता है। एक होता है science 1 का पेपर और जो दूसरा है तुम्हारा वो है तुम्हारा science 2 का पेपर, ठीक है। और इन दोनों के अगर मैं मार्क्स की बात करूं तो science 1 के लिए 2 घंटे मिलते हैं और 40 मार्क्स का पेपर होता है, और science 2 के लिए भी सेम तरीके से 2 घंटे मिलते हैं और ये भी 40 मार्क्स का पेपर होता है। इस तरीके से 80 मार्क्स का आपका पेपर बनता है और जो 20 मार्क्स हैं वो आपके प्रैक्टिकल के होते हैं, और जिस तरीके से आपको फिर पूरे मार्क्स मिल जाते हैं। तो चलिए गाइस अभी हम लोग एग्जैक्टली देखते हैं कि जो ये 40 मार्क्स है science 1 का और 40 मार्क्स है science 2 का, आप लोगों को इसी 40 मार्क्स में से 40 मार्क्स लेके आना, यानी 40 आउट ऑफ 40। कितना मुश्किल काम लग रहा है ना। जो Topper है वो तो यार कर लेगा, बट जो Topper नहीं है उसका क्या? तो 40 आउट ऑफ 40 आखिर कैसे आएगा, किस तरीके से आप लोग 40 आउट ऑफ 40 निकालोगे? वेल, जिन बच्चों को आता है वो तो Topper लोग कर लेंगे, बट यार अगर मैं आपको कहूं कि 40 में से 40 नहीं बल्कि 60 में से 40 आप लोग लेके आओ, तो क्या आप लोग के लिए आसान नहीं है?
60 में से 40 मार्क्स आप इजीली निकाल सकते हो, है ना? है ना मजे की बात। आप बोलोगे क्या ही बोल रहे हो, 60 मार्क्स का पेपर थोड़ी होता है, 40 मार्क्स का होता है। लेकिन नहीं यार, चालीस, 60 मार्क्स में से 40 आप इजीली ला सकते हो, इजीली, चाहे वो Science 1 का पेपर हो चाहे Science 2 का पेपर हो, दोनों के लिए आप लोग 60 मार्क्स के पेपर में से सिर्फ 40 निकालना है। और रियलिटी में 40 मार्क्स का पेपर होता ही है, बट क्वेश्चन पेपर आपका 60 मार्क्स का आता है। मतलब Science 1 का जो 40 मार्क्स का पेपर है, उस पेपर में जो क्वेश्चंस होते हैं वो रियल में 40 मार्क्स के नहीं होते, टोटल पेपर 60 मार्क्स के होते हैं और उस 60 मार्क्स के पेपर में से आपको 40 निकालना होता है। चलिए आज यही हमारी प्रॉपर एक स्ट्रेटजी है। तो सबसे पहले हम बात करेंगे Science 1 की। तो गाइस Science 1 के अंदर चैप्टर्स, मार्क्स और मार्क्स विद ऑप्शन, इस कैटेगरी को हम अच्छे से समझेंगे। आप लोग फटाफट इसकी स्क्रीनशॉट ले लेना या तो कहीं पे लिखते जा सकते हो, ज्यादा फायदे में रहोगे। तो गाइज अगर मैं पहले चैप्टर ग्रेविटेशन की बात करूं तो ये मार्क्स नॉर्मल 3 मार्क्स के लिए पेपर में आता है, बट विद ऑप्शन 5 मार्क्स के लिए आता है। मतलब पूरे क्वेश्चन पेपर में ग्रेविटेशन चैप्टर से 5 मार्क्स का पेपर आपको दिखेगा, मतलब जो क्वेश्चंस होंगे 5 मार्क्स के आएंगे। अब वो एमसीक्यू 1-2 मार्क्स का हो सकता है, 2 से 3 मार्क्स का कोई बड़ा क्वेश्चन हो सकता है, कुछ भी हो सकता है, बट आपको इतना मैंने बता दिया कि 5 मार्क्स का दिखेगा। उसी तरह से पीरियोडिक क्लासिफिकेशन ऑफ एलिमेंट का 4 मार्क्स और विद ऑप्शन 6 मार्क्स का weightage है। केमिकल रिएक्शन एंड इक्वेशन यहाँ पे नॉर्मल 4 मार्क्स का और बाकी मार्क्स विद ऑप्शन 6 मार्क्स का है। इफेक्ट ऑफ इलेक्ट्रिक करंट जो है ये 5 मार्क्स का नॉर्मल है और मार्क्स विद ऑप्शन 7 मार्क्स का है। मतलब चौथा चैप्टर 7 मार्क्स के क्वेश्चंस आपको देगा, जिसमें इलेक्ट्रिक मोटर, इलेक्ट्रिक जनरेटर है ना, फिर राइट हैंड थंब रूल है, सब कुछ पूछ सकता है। हीट चैप्टर तो सिर्फ 3 मार्क्स का है और ऑप्शन के साथ 5 मार्क्स के टोटल क्वेश्चन आपको दिखेंगे। रिफ्रैक्शन ऑफ लाइट 5 मार्क्स का और 7 मार्क्स, इतना छोटा चैप्टर और 7 मार्क्स आपको देगा। मतलब पूरे क्वेश्चन पेपर में रिफ्रैक्शन ऑफ लाइट से 7 मार्क्स के क्वेश्चन दिखेंगे। सोचो माय डियर फ्रेंड्स। लेंसेज की बात करूं तो ये सिर्फ 6 मार्क्स के क्वेश्चन इसमें दिखेंगे विद ऑप्शंस जो है, नॉर्मल तो 4 मार्क्स का है। मेटलर्जी के 6 मार्क्स के क्वेश्चन दिखेंगे आपको पूरे क्वेश्चन पेपर में। कार्बन कंपाउंड के आपको 7 मार्क्स के क्वेश्चंस दिखेंगे और जो स्पेस मिशन है इसके आपको 5 मार्क्स के क्वेश्चन दिखेंगे। तो टोटल जो मेन मार्क्स है वो तो हमारा 40 हो गया और जो मार्क्स विद ऑप्शंस है वो हमारे हो गए 60। अब जैसा कि आपने क्वेश्चन पेपर में देखा होगा कि, अ, सॉल्व दी फॉलोइंग एनी 5, तो 7 क्वेश्चन दिया रहेगा और बोलेगा एनी 5 सॉल्व करके दिखाओ, तो वो 2 ऑप्शन में हो गए ना, तो वो ऑप्शन वाले मार्क्स यहां पे दिया रहता है। तो जैसे कि कार्बन कंपाउंड या ग्रेविटेशन चैप्टर है तो मेन weightage 3 मार्क्स का ही है, बट विद ऑप्शन 5 मार्क्स का क्वेश्चन पेपर टोटल रहेगा। मतलब टोटल क्वेश्चन में आपका जो पेपर होगा क्वेश्चन पेपर, उस क्वेश्चन पेपर में टोटल 5 मार्क्स के क्वेश्चंस उसमें आएंगे।
अब आपके ऊपर है कि आप किसे सॉल्व करते हो किसे नहीं। तो गाइस स्ट्रेटजी के अकॉर्डिंग जो ये चैप्टर है, मैं जानता हूं कि आपको ग्रेविटेशन चैप्टर में न्यूमेरिकल जो है और हीट चैप्टर के न्यूमेरिकल आपको बहुत समस्या देते हैं। तो गाइज अगर मैं ये कहूं कि आप ग्रेविटेशन और हीट नहीं करो फिर भी आप आउट ऑफ मार्क्स निकाल सकते हो 40 में से 40, तो कितनी अच्छी बात होगी ना यार। चलिए मैं आपको दिखाता हूं। तो गाइज आप लोग ना चैप्टर नंबर 2, चैप्टर नंबर 3 और चैप्टर नंबर 4 करके आप लोग इजीली इजीली आप लोग यहां पर टोटल 19 मार्क्स निकाल सकते हो। क्योंकि मार्क्स विद ऑप्शन जरा ध्यान से देखो, पीरियोडिक क्लासिफिकेशन चैप्टर से टोटल 6 मार्क्स के क्वेश्चन आएंगे, टोटल 6 मार्क्स के क्वेश्चन, और केमिकल रिएक्शन एंड इक्वेशन से टोटल 6 मार्क्स के, और इफेक्ट ऑफ इलेक्ट्रिक करंट से टोटल 6 मार्क्स के। चौथे चैप्टर का न्यूमेरिकल इजी रहता है, सॉल्व एग्जांपल कर लोगे, एक्सरसाइज कर लोगे, आराम से वहीं से क्वेश्चन आएंगे, ठीक है। तो सोचो यार इतने बड़े बड़े weightage वाले पेपर हैं, तो 19 मार्क्स आपको मिलेगा। मतलब अगर आप चैप्टर नंबर 1 ग्रेविटेशन बिल्कुल नहीं करते हो, हाथ भी मत लगाओ, केपलर रूल पढ़ लेना, हाँ <laughs> वो एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, केपलर रूल पढ़ लेना, बाकी नहीं पढ़ के जाओगे अगर आप कुछ भी पढ़ के नहीं जाते हो, फिर भी अगर आप उसे छोड़ दो, या हीट चैप्टर के न्यूमेरिकल आपको नहीं आते उसे आप छोड़ दो, स्टिल गाइस आप 40 में से 40 निकाल सकते हो। तो पहली बात तो आपको चैप्टर नंबर दूसरा, तीसरा और चौथा चैप्टर करना है। और दूसरा जो हमारा है वो है refraction of light, lenses, metallurgy and carbon compound. अब आप बोलोगे भैया हमको मेटलर्जी में बहुत प्रॉब्लम होती है यार, हमको बेयर्स प्रोसेस और मेटलर्जी की स्टार्टिंग की रिएक्शन नहीं समझ में आते यार, तो ये चैप्टर हमें नहीं करना। तो गाइज मैं आप लोग को बताता हूं कि अगर आपको मेटलर्जी चलो नहीं भी आती है, चलो 6 मार्क्स छोड़ दो, स्टिल आप लोग 20 मार्क्स निकाल सकते हो सिर्फ चैप्टर नंबर 6, 7 और 9 के बेसिस पे। मतलब सोचो अगर आप ग्रेविटेशन भी ना करो, आप हीट चैप्टर भी ना करो, आप मेटलर्जी चैप्टर भी छोड़ दो, 3 चैप्टर बड़े बड़े आपने छोड़ दिए, स्टिल गाइस आप 40 में से 40 निकाल सकते हो। कैसे? अब ध्यान दो, जो चैप्टर नंबर दूसरा, तीसरा और चौथा है, चैप्टर नंबर दूसरा, तीसरा और चौथा जो है, ये चैप्टर्स के 19 मार्क्स, 19 मार्क्स, ओके। जो चैप्टर नंबर छठवां, सातवां और नौवां, यानी कि रिफ्रैक्शन ऑफ लाइट, लेंसेस और कार्बन कंपाउंड, इसके टोटल 20 मार्क्स, 20 और 19 क्या होता है? 39 होता है। और स्पेस मिशन सबसे चिंदी चैप्टर, सबसे छोटा चैप्टर 5 मार्क्स को पूरे पेपर में आएगा, आप 43 मार्क्स निकाल पाओगे। आपको मालूम है 43 मार्क्स आप निकाल पाओगे, 40 मार्क्स का ही पेपर है। <laughs> सोच लो गाइस, सोच लो। मतलब अगर आप ग्रेविटेशन छोड़ दो, हीट छोड़ दो और मेटलर्जी छोड़ दो, स्टिल गाइज आप ना सात चैप्टर सिर्फ टोटल अगर ढंग का शिद्दत से एक एक क्वेश्चन, एक एक एक्टिविटी, एक एक उनके न्यूमेरिकल, उनके एक्सरसाइज, उनकी छोटी से छोटी डेफिनेशन, इन तीन चैप्टर को छोड़ने के बाद, यानी चैप्टर नंबर टू, थ्री, फोर और चैप्टर नंबर सिक्स, सेवन, एट और नाइन और स्पेस मिशन, इन चैप्टर को अगर आप करके जाते हो ना यार, यू विल नॉट बिलीव कि आप चालीस में से चालीस निकाल लोगे। सोचो, बात मानो मेरी। तो स्पेस मिशन को करके जाना, आप मेटलर्जी, हीट और ग्रेविटेशन को छोड़ सकते हो क्योंकि इनमें ज्यादा हार्डवर्क करनी है और मार्क्स बहुत कम दिया है, तो मत करके जाओ, कोई मतलब नहीं है। बाकी का पूरा करके जाओ, बहुत अच्छे खासे मार्क्स आप अचीव करोगे। तो ठीक है, इतना आपको ध्यान देना है। आई होप गाइज आपको वीडियो यहां तक जरूर अच्छी लगी होगी। अभी तो Science 2 की बारी है, तो यहां तक आपको वीडियो जरूर अच्छी लगी होगी। लाइक कर देना यार, सब्सक्राइब कर देना और कमेंट बॉक्स में बताना वीडियो कैसी लगी। चलो बढ़ते हैं Science 2 की तरफ। तो गाइज अब Science 2 की बात करते हैं। तो Science 2 के अंदर same chapters, marks and marks with options. तो सबसे पहला चैप्टर है हमारा हेरिडिटी एंड इवोल्यूशन, और इसको तीन मार्क्स है और विद ऑप्शन पांच मार्क्स का क्वेश्चन पेपर है ये। देन उसके बाद हमारा life process in living organism part one, ये चार मार्क्स का है और छह मार्क्स का weightage है, यानी कि क्वेश्चन पेपर में इस सेकंड चैप्टर से टोटल छह मार्क्स के क्वेश्चन दिखेंगे। Science 2 में तो और कम पढ़ोगे फिर भी चालीस में से चालीस निकाल लोगे। Life processes in living organism part two में से आप पांचवा और सातवें का अच्छा खासा सात मार्क्स का क्वेश्चन आएगा, मतलब थर्ड चैप्टर में से टोटल क्वेश्चन पेपर में सात मार्क्स के क्वेश्चन दिखेंगे आपको। एनवायरमेंटल मैनेजमेंट पांच मार्क्स का नॉर्मल है और टोटल क्वेश्चन पेपर में सात मार्क्स, यार चार पेज का चैप्टर उसमें से आधी चीजें रिड्यूस्ड है फिर भी सात मार्क्स का आएगा, अरे बाप रे। टुवर्ड्स ग्रीन एनर्जी चार मार्क्स का है और एग्जाम में छह मार्क्स का। एनिमल क्लासिफिकेशन भी छह मार्क्स का, इंट्रोडक्शन टू माइक्रोबायोलॉजी भी यहाँ पे छह मार्क्स का, सेल बायोलॉजी एंड बायोटेक्नोलॉजी भी यहाँ पे छह मार्क्स का, सोशल हेल्थ जो हमारा चैप्टर ये भी छह मार्क्स का, और डिजास्टर मैनेजमेंट ये भी हमारा यहाँ पे पांच मार्क्स का। तो टोटल कितना हो गया, चालीस हो गया टोटल, और मार्क्स विद ऑप्शन में कितना टोटल हो गया, साठ हो गया। अब यहां पे स्ट्रेटजी की बात करें, this is the chapter wise marks distribution, और आप इसे ध्यान से स्क्रीनशॉट ले लो। Science 2 का है, मैथ्स का भी मैं जल्दी ही लाऊंगा, ऐसी बात नहीं है। तो ये आपने किया। अब चलो बात करते हैं इंपॉर्टेंट चैप्टर्स की। देखो यार, मैं जानता हूं, मैं साइकोलॉजी की किताबें बहुत सी पढ़ चुका हूं एंड अकॉर्डिंग टू दैट मैं समझता हूं कि पूरे महाराष्ट्र के बच्चों को एक प्रॉब्लम है। चैप्टर नंबर वन के transcription, translation, translocation, chapter number two के बड़े बड़े glycolysis and cell division, chapter number three के reproduction, sexual reproduction, menstrual cycle, इन सब क्वेश्चन में बहुत समस्या है, बहुत प्रॉब्लम आती है। यानी कि ये तीनों चैप्टर में बहुत प्रॉब्लम आती है।
ठीक है, तो एक काम करते हैं, अगर हम इन तीनों चैप्टर को करें ही नहीं, Topper लोग ने कर रखा होगा, बहुत सुंदर बात है, भूलना मत, इसे रिवाइज कर लेना, इसका इंपॉर्टेंस अभी मैं आपको बताऊंगा, इस तीनों चैप्टर का इंपॉर्टेंस मैं आपको बताऊंगा, but listen carefully. Chapter number one two three अगर आपने नहीं भी किया ना, तभी भी आप Science 2 में भी 40 में से 40 निकाल सकते हो। कैसे, ध्यान दो अच्छे से। अगर आप लोगों ने सबसे पहले चौथा चैप्टर इन्वायरमेंटल मैनेजमेंट कर लिया तो आपको 7 मार्क्स मिलता है, क्योंकि 7 मार्क्स का ऑप्शन है। अगर आप लोगों ने चैप्टर नंबर 9 और 10 कर लिया तो आप लोग को 11 मार्क्स मिलता है, और 11 और 7 होता है 18 मार्क्स, यानी कि आपको 18 मार्क्स यहां पे फिक्स हो गया। डन, बढ़िया। अब आगे बढ़ते हैं, तो आप लोगों का यहां पे 18 मार्क्स फिक्स, एनी इशू किसी को? नो इशू। अब बात करते हैं, आपने 3 चैप्टर छोड़ दिया मान लो स्टार्टिंग के, सपोज that बच्चों को हार्ड जाता है, सपोज that बोल रहा हूं। अब चैप्टर नंबर 4 और चैप्टर नंबर 9 और 10 में कितने आसान क्वेश्चन है, आपको चैप्टर नंबर 1 2 3 में सब बच्चों को बहुत मेहनत करनी पड़ेगी, सिंपल सी बात है। Topper को भी ये समझ रहा होगा कि उसे भी चैप्टर नंबर 1 2 3 में बहुत मेहनत करनी पड़ती है, इवन रिवीजन को 1 2 3 घंटा चला जाता है। इसीलिए मेरे वन शॉट की वीडियो देखा करो तो जल्दी रिवीजन होता है, 1 घंटे में एक चैप्टर डन रिवाइज करके। तो आप ही बताओ ना, चैप्टर नंबर 4, 9 और 10 है ना आसान, लेकिन आप 18 मार्क्स सिर्फ इन 3 चैप्टर को करके निकाल सकते हो। बिलीव ऑन मी, 40 में से 18 मार्क्स इन 3 चैप्टर को करके निकाल लोगे आप लोग। सोचो, सोचो जरा एक बार सोचो, 18 मार्क्स। अब बात करते हैं बाकी के, तो बाकी के जो चैप्टर नंबर 5वां, 6वां, 7वां, 8वां है, इन चारों चैप्टर में से मतलब कि towards green energy, animal classification, introduction to microbiology and cell biology and biotechnology, इस चैप-, इन चारों चैप्टर में से मान लो आपको एनिमल क्लासिफिकेशन भी नहीं आता है, सपोज that आपको एनिमल क्लासिफिकेशन भी नहीं आता क्योंकि उसके अंदर बहुत से फाइलम्स हैं, ये वो आपको नहीं याद होता है। आप, मैंने तो ट्रिक बताई है पूरे यूट्यूब चैनल में, जो मैंने चैप्टर नंबर 6 की ट्रिक बताई है ना, उस ट्रिक से अगर आप बोर्ड एग्जाम में क्वेश्चन लिखते हो तो आपको बहुत फायदा होगा। और कहीं भी वो ट्रिक नहीं बताई है, मतलब मैंने वो चीज बताई कि बिना याद किए, बिना लर्निंग किए, बिना पढ़ाई किए उसके एक भी क्वेश्चंस को, सिर्फ कुछ 2 से 3 फ्लो चार्ट को याद करके आप पूरे क्वेश्चन के आंसर को लिख सकते हो। चैप्टर नंबर 6 का एनिमल क्लासिफिकेशन का, मेरी वीडियो जाके देख लेना, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, ठीक है। तो मान लो फिर भी आपने चैप्टर नंबर 6 किया ही नहीं, फिर भी गाइस आप यहां से 18 मार्क्स निकाल सकते हो, यानी कि 18 उधर के 18 इधर के, 36 मार्क्स हो गए टोटल। तो 40 में से 36 मार्क्स आपके कहीं नहीं गए। अब आप इतने बुद्धू तो बिल्कुल भी नहीं हो कि आप एनिमल क्लासिफिकेशन के एक क्वेश्चन भी नहीं कर पाओगे, कम से कम एक क्वेश्चन का आंसर तो जरूर दोगे आप लोग, है ना। आप लोग चैप्टर नंबर 1 2 3 में से क्या आपने अब तक एक डेफिनेशन याद नहीं की होगी? यार आपने कम से कम एक डेफिनेशन तो जरूर याद की होगी my dear friends. तो वो कम से कम 1 2 3 डेफिनेशन, मतलब 4 मार्क्स तो आप इजीली निकाल लोगे, आप इजीली 4 मार्क्स आराम से निकाल सकते हो, ये फिक्स बात है।
तो गाइस बस हो गया पूरा स्ट्रेटजी की प्लानिंग। तो आप कम से कम दो तीन मार्क्स तो निकाल ही लोगे, आपको 36 तो ऐसे ही खैरात में मार्क्स मिल गए, ठीक है। तो ये फायदा उठा सकते हो, इस स्ट्रेटजी को फॉलो करो। science में जिंदगी में कभी कोई डाउट नहीं आएगा आपको, you will really rock in the examination. इस तरीके से पढ़ के जाओ, इन चैप्टर्स में ज्यादा फोकस करो, ठीक है। So guys thank you so much for watching this video, and आप लोग मुझे इंस्टाग्राम में फॉलो कर सकते हो गिवन इस आईडी में। और कोई भी आपको नया वीडियो चाहिए, मैथ्स की वीडियो अब जल्दी शुरू हो रही है, मैथ्स भी हमारे चैनल में आपको मिलेगा, ठीक है। तो आपको जितना जल्दी कुछ भी आपको चाहिए बस कमेंट बॉक्स में मुझे एक बार बता दो, I will upload and everything, जो भी आपको चाहिए सब कुछ आपको मिलेगा, ठीक है। बस एक बार आप कमेंट में बता दो, ठीक है। और लाइक करना अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो, स्ट्रेटजी अच्छी लगी हो, और आपको कैसा महसूस हुआ वीडियो देखने के बाद, ये छोटा सा एक कमेंट जरूर करके जाना, ठीक है। तो मिलेंगे इसी तरीके के अगले वाले वीडियो में, तब तक के लिए bye bye my dear friends, take care, thanks a lot for watching this video, thank you so much, bye bye.